जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको शरदीय नवरात्रों से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। दोस्तों, नवरात्रों में माता दुर्गा की विशेष रूप से कृपा होने वाली है नौ राशि वालों पर। इस Navratri बहुत ही अच्छे योग बने हुए हैं। शारदीय नवरात्रि अश्वनी मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से शुरू होंगे। Navratri के नौ दिनों माँ दुर्गा के अलग अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Navratri में माँ दुर्गा धरती पर आती हैं और अपने भक्तों पर कृपा बरसाती हैं। इस दौरान भक्त माँ आदि शक्ति को प्रसन्न करने के लिए पूजा पाठ व व्रत रखते हैं। Navratri में अष्टमी व नवमी की तिथि पर कंचकों को भोजन कराया जाता है और माता दुर्गा की कृपा प्राप्त की जाती है। देवी दुर्गा को शक्ति का रूप माना जाता है। माता के भक्त माता की पूरे वर्ष पूजा अर्चना करते हैं, लेकिन चैत्र और शरदीय नवरात्रों में विशेष रूप से माता की पूजा की जाती है। इस बार Navratri पर दो महाशुभ योग भी बन रहे हैं। इन नौ दिनों में माँ अम्बे के अलग अलग स्वरूपों की पूरे विधि विधान से पूजा की जाती है। वैसे तो साल में चार बार Navratri आते हैं, जिसमें से दो बार गुप्त Navratri और दो बार प्रत्यक्ष Navratri आते हैं। दो गुप्त Navratri आते हैं और दो आते हैं प्रत्यक्ष Navratri, जो चैत्र और शरदीय नवरात्रों के नाम से जाने जाते हैं। इन नौ दिनों में माता की नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है। भक्त पूरी श्रद्धा से उपासना करते हैं और फिर अष्टमी नवमी के दिन कन्याओं का भोजन कराते हैं। कन्याओं का पूजन करते हैं, उनको भोजन कराते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं। भक्त अपनी श्रद्धा अनुसार व्रत रखते हैं। जैसे कई भक्त फलाहारी व्रत रखते हैं, वही कुछ पूरे नौ दिन मात्र जल ग्रहण करते हैं। यह देवी की कृपा से ही संभव होता है, अन्यथा नौ दिन बिना खाए कौन रह सकता है। देवी को प्रसन्न करने के लिए भक्त कठिन से कठिन तपस्या और व्रत करते हैं। इन नौ दिनों में जो भी भक्त सच्चे मन से माता की आराधना करते हैं, माता प्रसन्न होकर के उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। नवरात्रों में प्रथम दिन स्नान आदि करने के बाद में एक पटले पर लाल वस्त्र बिछाएं। लाल वस्त्र बिछाने के बाद में वहाँ पर माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना करें। वहाँ पर माता की मूर्ति स्थापित करें। माता के बगल में ही एक कलश की स्थापना करनी है और वहीं पर खेतरी बीजनी है। कलश के मुख पर मोली बांधें, स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, आम के पत्ते लगा करके कलश के ऊपर श्रीफल नारियल रखें। नारियल पर एक धागा लपेटें, मोली लपेटें, उस पर चंदन का टीका लगाएं। फिर कलश की बगल में ही आपको ज्योत की स्थापना करनी है, जिसे अखंड ज्योति बोला जाता है और माता दुर्गा का यह स्वरूप माना जाता है।
दोस्तों, शास्त्रों में कहा गया है कि जिस घर में पूरे नौ दिन बिना रुके अखंड ज्योत जलती है, वहां पर साक्षात माता दुर्गा का वास होता है। माता प्रसन्न होकर के भक्तों के मन में जो भी कामना है, प्रत्येक मनोकामना पूरी करती हैं। उसके बाद में माता की पूजा की जाती है, माता को श्रृंगार अर्पण किया जाता है, माता को चुनरी अर्पण की जाती है। इन नवरात्रि माँ अम्बे जिन लोगों पर अपनी विशेष कृपा बरसाने वाली है, वह नौ राशियां हैं। इन नौ दिनों में इस राशि के लोगों को आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी, साथ ही नौकरी में लाभ प्राप्त करने के कई अच्छे अवसर भी आएंगे। वही इस राशि के जो लोग व्यापारी हैं, उनके लिए भी नौ दिन बेहद ही शुभ रहने वाले हैं। इस राशि के व्यवसायियों के लिए भी बेहद समय रहेगा ये अच्छा। पुत्र प्राप्ति और धन प्राप्ति के लिए भी समय अच्छा रहने वाला है। जो व्यक्ति नौ दिन माता की आराधना करते हैं, उनके जीवन में आने वाले सारे कष्ट संकट दूर हो जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है वह है Mesh Rashi. Mesh Rashi वालों को विशेष लाभ मिलने वाला है। Mesh Rashi के ऊपर ग्रहण की शुभ दृष्टि है। Mesh Rashi के ऊपर माता दुर्गा की विशेष रूप से कृपा रहने वाली है, जिससे इनके सभी कार्य सिद्ध होंगे, इनको विशेष लाभ मिलेगा। जीवन में आ रहे सारे दुख परेशानियां दूर होंगी, गया हुआ पैसा वापस आएगा, भूमि जायदाद का योग बना हुआ है, पुत्र प्राप्ति का योग बना हुआ है, बहुत ही अच्छे योग हैं। दूसरी जो राशि है वह है vrashabh rashi, जो बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। vrashabh rashi पर ग्रहण की शुभ दृष्टि, साथ ही माता दुर्गा की कृपा से इनके सभी कार्य सिद्ध होंगे। आने वाला जीवन इनके लिए बेहद ही खुशियां भरा रहने वाला है। नवरात्रि के नौ दिनों में नवरात्रि के नौ दिनों में माता दुर्गा की कृपा से आपके जीवन में बेहद ही शुभ दिन रहने वाले हैं। कोई शुभ संकेत मिलेगा। इसे आप अंदाज लगा सकते हैं कि अब आने वाला समय आपका बेहद ही शुभ रहने वाला है। पुत्र के योग बनेंगे, शादी के योग बनेंगे, व्यापार में उन्नति मिलेगी, नौकरी में प्रमोशन है। साथ ही आपको विशेष सावधानी भी रखनी है, किसी पर विश्वास नहीं करना है। तीसरी जो राशि है वह है kark rashi. kark rashi बेहद ही शुभ और भाग्यशाली लकी रहने वाली है। इस राशि का योग बहुत ही अच्छा है। इस राशि के जातक बेहद ही लकी रहने वाले हैं। पुत्र प्राप्ति, मान सम्मान में वृद्धि, पिता का सहयोग, साथ ही माता का आशीर्वाद प्राप्त होगा, जिसकी वजह से आपके सभी कार्य सिद्ध हो जाएंगे।
अगली जो राशि है वह है Singh Rashi. अगली जो राशि है वह है Singh Rashi, जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। Singh Rashi वालों को विशेष लाभ मिलेगा। Singh Rashi की महिलाओं को विशेष लाभ मिलेगा। पुत्र प्राप्ति का, धन प्राप्ति का आशीर्वाद है। साथ ही गृहस्थ जीवन में खुशियां आएंगी। आपके लिए समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। प्रतिदिन सभी राशि वाले प्रतिदिन एक दीपक और उस दीपक में लौंग डाल करके माता दुर्गा के सामने आपको प्रतिदिन जलाना है, अपनी मनोकामना बोल करके। और नवरात्रों में बीच में आपको एक दिन 108 लौंगों की माला बना करके माता दुर्गा को अर्पण करनी है, जिससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। कन्या राशि, कन्या राशि के योग बहुत अच्छे हैं। कन्या राशि वालों को भी विशेष लाभ मिलेगा और आपका समय भी बेहद ही अच्छा है। जहां पर आप नौकरी चाहते हैं वहां पर नौकरी मिलेगी। आप अपना काम शुरू करना चाह रहे हैं तो आपको नौकरी मिलेगी और काम में बरकत मिलेगी, प्रमोशन मिलेगा, आ रही सारी व्याधाएं दूर होंगी, संतान का सुख मिलेगा। अगली जो राशि है वह है धनुराशि, जो बहुत ही अच्छी रहने वाली है। धनुराशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। आपके भी योग अच्छे हैं। माता रानी की कृपा से सोनी गोद भरी जाएगी आपकी। साथ ही मकर राशि और मीन राशि, ये राशियां भी बेहद ही शुभ रहने वाली हैं। इन राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। माता दुर्गा की कृपा से आपके जीवन में आ रही सारी निराशा दूर होगी और खुशियां आपके जीवन में आएंगी। ये पल आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। जो आपके मन में कामना है, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी और हर प्रकार के आपको लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। जय माता दी।